हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Kuwait Hindi News. कुवैत से कुछ अपडेट आ रहा है वर्कर को लेकर। कुवैत के अंदर एक कंपनी है के एन पी सी, पिछले हफ्ते कुछ घटना हो गया था, गैस लीकेज मामला था, जिसके कारण दो इंडियंस का डेथ हो गया था और कई लोग घायल भी हुए थे। नेशनल पेट्रोलियम कंपनी है यह, जो कि बहुत बड़ी कंपनी है, इसके अंदर बहुत सारे लोग काम करते हैं। कंपनी के द्वारा बताया गया है कि सभी वर्कर को लेकर हेल्थ का सुविधा सिस्टम बहुत ही अच्छा है हमारा, लेकिन ये घटना किस वजह से हुआ इस पर हमारी टीम जांच कर रही है। जिस, जिसका भी गलती निकलेगा उस पर एक्शन लिया जाएगा। कुवैत से अगली अपडेट उन लोगों के लिए जो लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी जो लोग जमैया मॉल वगैरह में काम करते हैं, उनके लिए एक अपडेट आ रहा है। कुवैत का जो cooperative society control and inspection department team है, उनके द्वारा सभी जमैया मॉल के अंदर चेकिंग किया जा रहा है कि किन जमैया के अंदर जो रिक्वायरमेंट है लेबर को लेकर, उसके अलावा एक्स्ट्रा लोग काम कर रहे हैं कि नहीं। ओमिक्रॉन के कारण सभी मॉल जमैया के अंदर बहुत ही ज़्यादा गैदरिंग हो रहा है। वहीं पे पाया गया है कि बहुत लोग गैदरिंग कर रहे हैं। दो आदमी का काम है, वहाँ पर ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, जिन जिसके कारण कोविड नाइन्टीन फैलने का डर है। इसको लेकर सिक्योर किया जा रहा है। जमैया के अंदर जो लोग काम करते हैं उनका सैलरी स्लिप भी चेक किया जा रहा है, समय से सैलरी मिल रहा है कि नहीं। बहुत से ऐसे जमैया मॉल है जहां पर लेबर को कॉन्टैक्ट बेस पर लाया जाता है और उनको पर डे के हिसाब से सैलरी दिया जाता है। किसी भी फील्ड में लिमिटेड रिक्वायरमेंट है, किसी भी कंपनी के अंदर तभी रिक्वायरमेंट दिया जाता है, नहीं तो फुली तरह से रिक्वायरमेंट नहीं अभी दिया जा रहा है जब से कोरोना वायरस आया है तब से। कुवैत के अंदर नया Visa बंद नहीं है, लेकिन लिमिटेड Visa निकल रहा है। सभी फील्ड के अंदर Visa लिमिटेड निकल रहा है, जो भी रिक्वायरमेंट है उसी के हिसाब से Visa निकल रहा है। यह पहले जैसा नॉर्मल नहीं है। इंडिया का जो फॉरेन मिनिस्टर है एस जयशंकर, उन्होंने कुवैत के foreign minister Sheikh Ahmad Al Nasser से बातचीत किया है टेलीफोन पे। कई मुद्दों के ऊपर बात हुआ है प्रवासी और रिक्वायरमेंट को लेकर। कुवैत के अंदर नया खादिम Visa या हाउस ड्राइविंग Visa निकल रहा है, पाबंदी नहीं है। जो भी आना चाहता है वह अपने स्पॉन्सर या कफील के जरिए आ सकता है। कुवैत के अंदर एंट्री करने के लिए नॉर्मल प्रोसीजर है, जो भी नया Visa लेकर आ रहे हैं, उनको आसानी है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि हमारा हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे।